हेलो क्लास, तो हमने प्रीवियस लेक्चर्स में कुछ शेप्स ड्रॉ किए थे, basic shapes, triangle, pentagon, rectangle, ठीक है। फिर हमने एक छोटा सा देखा था कि हमने फ्रंट बेस और इसका रूफ टॉप तैयार किया था अपने हाउस का, हंट का, राइट। तो आज हम क्या क्रिएट करेंगे, हम आज इसका बेस तैयार करेंगे और इसे कलर करेंगे नीचे का। आपका ये तो ऊपर का पूरा बेस तैयार होगा, ये हो गया था, ये हो गया, हम ये क्रिएट करते हैं। तो रूफ के लिए हम क्या जाएंगे, हमारा जो ये था लोगो यहाँ पे आके है ना, इस जगह पे, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, आज आगे बढ़ते हैं। Will go for back 200, ठीक है, बैक 200, left turn, back 200, left turn, ठीक है, लेफ्ट 75, मतलब हल्का सा इससे 75 पे लेफ्ट हुआ, फिर आगे बढ़ा फॉरवर्ड, फिर राइट मुड़ा 75 डिग्री, फॉरवर्ड 200 एंड होम। नहीं समझा? अच्छा, एक बार और समझाता हूँ मैं। हमारा लोगो टर्टल यहाँ था, ठीक है, टर्टल हमने क्या किया, इसे बैकवर्ड 200, मतलब हम इसे बैक के डायरेक्शन में लेके गए 200, ठीक है, 200 बैक गया। फिर वहाँ से क्या हमने बोला कि ये कर्व होता ना हल्का इस तरीके का, तो हमने क्या बोला 75 डिग्री जो है वो हल्का लेफ्ट टर्न मारो, तो ये 75 डिग्री ये लेफ्ट टर्न हो गया। फिर लेफ्ट टर्न होने के बाद इसको क्या लिया हमने फॉरवर्ड 100 किया कुछ इस शेप में, ठीक है, 100 आ गया है। फिर हमने बोला उसको राइट 75, मतलब 75 तो मुड़ गया था, तो हम उसी डायरेक्शन में ही उसी शेप में इसे 75 डिग्री और ये कर दिए। और क्या बोले, जितना बैकवर्ड था उतना हम फ्रंटवर्ड भी चलाएंगे ना, तो फॉरवर्ड 200 यहाँ पे आ गया। अब हमारा ये तो यहाँ पे होम, तो हम क्या करेंगे, सीधा होम क्लिक करेंगे तो हमारा स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाता है लोगो, है कि नहीं, है ना। होम करेंगे तो अपना स्टार्टिंग पोजीशन में तो कुछ इस तरीके का शेप मिल गया। ये क्या हो गया, अब हमारे एक हाउस का बेस तैयार हो गया है, क्या कुछ इस शेप में। तो अब हम क्या ड्रॉ करेंगे, अब हम देखते हैं कि हम इसका विंडो और फ्रंट डोर कैसे लिखते हैं। चलिए विंडोज़ के लिए पहले, जिस पहले डोर के लिए देखते हैं।
हम क्या करेंगे, हल्का लेफ़्ट 90 कमांड लेफ़्ट 90, ठीक है, फॉरवर्ड 30, तो ये जस्ट यहाँ पे 30 आया, यहाँ पे आया, फिर हमने इसे देखिए यहाँ से यहाँ तक आ गया 30 पे, फिर हमने इसे क्या क्या मान लिया, राइट 90, तो इसका शेप ऊपर हो जाएगा इससे। फिर हमने क्या किया, फॉरवर्ड 65, तो 65 आगे बढ़ा, राइट, 65 आगे बढ़ा, फिर लेफ़्ट 90, तो ये लेफ़्ट 90 पे इस तरीके के शेप पे आया। ये हमारा तो पहले से ना नीचे का बेस, लेफ़्ट नाइन, लेफ़्ट 90 पे इधर आया, ठीक है। फिर हम क्या देंगे इसे, फॉरवर्ड 40, फॉरवर्ड 40 आगे आया फॉरवर्ड 40, फिर लेफ़्ट 90, तो ये कुछ इस तरीके के शेप में हो जाएगा। मतलब अब आपका लोगो टर्टल का जो ये शेप है ट्रायंगल, वो इस शेप में है, मतलब ये टेल हो गया, ये हेड हो गया, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, फॉरवर्ड 65, नीचे आ गया अब होम, होम पे जैसे क्लिक करेंगे वो वापस यहीं पे आ जाएगा, ठीक है। आपका जो टर्टल है वो यहाँ पे आ जाएगा, बट आपको तो ये शेप मिल गया ना डोर का, डोर का शेप मिल गया आपको। चलिए, तो इम्पोर्टेंट पार्ट होता है इसकी विंडो ड्रॉ करना है, वो कुछ इस फॉर्मेट में है, राइट, चार अलग हैं। ये हम कैसे तैयार करेंगे ये देखते हैं। इसके कुछ सेवन ट्वेंटी सेवन स्टेप्स हैं। पेन अप लेंगे, पेन अप क्यों लेंगे, पेन अप क्या करता है कमांड पता है आपको? पेन अप क्या करता है कि ये ना आपके जो पेन के निप उसे आ, मतलब एक सिंपल वर्ड में ले लीजिए, इनविजिबल लाइन क्रिएट करने का काम करता है। मतलब आगे तो बढ़ेगा बट जो लाइन रहेगी वो ड्रॉ नहीं होगी, ठीक है। इनविजिबल लाइन क्रिएट करता है ये, आगे बढ़ेगा टर्टल बट लाइन नहीं होगी इसके अंदर, मतलब जो ऐसे लाइन जो चलते हुए क्रिएट होती है ना इसकी, ये लाइन नहीं क्रिएट होती है पेन अप कमांड में। हम क्या करेंगे, पेन अप कमांड लिए, ठीक है, और 80 स्टेप आगे बढ़ाया तो स्टेट 80 स्टेप आगे, फिर राइट सेवेंटी फाइव डिग्री मुड़ा यहाँ पे, 75 डिग्री यहाँ पे मुड़ गए कॉर्नर में, पेन अप लिए 80 स्टेप 75, तो मतलब इसे बीच में लाना जाए, 75 लिया हमने, फिर फॉरवर्ड 80 किया, फिर पेन डाउन कर दिया। Pen down, pen up pen down में क्या फ़र्क है? पेन अप क्या करता है कि वो जो लाइन क्रिएट करेगा ना वो दिखेगी नहीं, मतलब वो रहेगा नहीं वहाँ पे लाइन। और पेन डाउन क्या करता है कि उसे बैक टू ड्राइंग पोजीशन में लेके आता है। मतलब अब जब जैसे ही पेन डाउन कमांड लिखे और उसके बाद कुछ भी स्टेप लिखेंगे ना तो लाइन ड्रॉ होगी।
ठीक है, क्लियर हुआ? लाइन क्या इधर ड्रॉ होगी लाइन। अब तो जैसे ही हम इधर बीच में पहुंच गए, अब हम पेन डाउन कर लिए कि अब हम पेन डाउन की पोजीशन में हैं। पेन डाउन हुआ, फिर हम क्या करेंगे, फॉरवर्ड फिफ्टी, फिफ्टी स्टेप आगे आए, राइट नाइन्टी, नाइन्टी डिग्री में सिक्सटी डिग्री ये मुड़े और सेवेंटी फाइव ये, मतलब जस्ट नॉर्मल एक इस शेप में आए। फोर्टी फाइव फॉरवर्ड फिफ्टी, फिर वो फिफ्टी स्टेप आगे गया ऐसे कुछ इस शेप में, देखिए इस शेप में, हल्का सा इस शेप में, ठीक है। फिफ्टी आगे बढ़ा, इस शेप में आए। अब हम फिर से सेवेंटी फाइव हुए, थोड़ा सा टर्न हुए सेवेंटी फाइव और हम आगे बढ़े फिफ्टी स्टेप, ठीक है। फिर हमने क्या लिया, सिक्सटी डिग्री लिया टर्न, फिर हल्का सा ऐसे टर्न लेके फिर फिफ्टी स्टेप, तो कुछ इस तरीके का मिल गया हमें विंडो, है ना, कुछ इस तरीके का विंडो मिला। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा जो शेप अंदर की लाइनिंग ड्रॉ करने के लिए, जो इनर लाइनिंग है ना, जो प्लस की साइन, ये ड्रॉ कैसे करेंगे देखिए। फिर हम क्या करेंगे, नॉर्मली फॉरवर्ड सिक्सटी फाइव फोर्टी five, मतलब नॉर्मल पे एक हल्का सा टर्न अप पे आए, जो कुछ इस तरीके का शेप ड्रॉ कर, इस तरीके की लाइन ड्रॉ करेंगे, इस तरीके की, हल्का सा कर्व रहेगा, ठीक है। तो हल्के से कर्व के लिए हमारा बॉक्स कुछ इस तरीके का ड्रॉ हो गया है। सिक्सटी और फिफ्टी स्टेप आगे आए, राइट सेवेंटी फाइव, ठीक है, क्योंकि हम लाइन के ऊपर चल रहे हैं तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। Twenty five sixty, seventy five fifty, और फिर जैसे ही हम ये क्रिएट करेंगे ना, हमारा लोगो कुछ इस शेप में आ जाएगा यहाँ पे, और फिर हम इसे क्या करेंगे, हाइड कर देंगे, ठीक है, अंदर। क्लियर हुए डाउट्स? कुछ रहेगा तो बताइएगा, मैं आपको फिर से करवा दूंगा, बट ये एकदम याद रखिए, ये जो स्टेप्स हैं ड्रॉ करने के लिए, हाउस के विंडो को ड्रॉ करने का कमांड कोड हमेशा इसे याद रखिएगा। आपका जो मेन कमांड होता है ना, वो यहाँ से चालू हो जाएगा, पेन डाउन से, ठीक है। पेन डाउन से पूरा कमांड आपको सेम लिखना रहेगा, खाली ये कमांड में आप चेंजेस करेंगे जब आपको जो भी आपके शेप्स एंड साइज़ है आप उसे आगे मतलब एडजस्ट करने के लिए, बट आपका जो फिफ्थ से है, फिफ्थ से पूरा पॉइंट्स आपका इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चल हम देखते हैं हम कलर कैसे करेंगे।
आपका जैसे ही हो गया आप इसे सेव कर लीजिए इमेज को, फिर आप सेम को ओपन करिए इसी में, मतलब फिर से आप कमांड को ओपन करिए तो आपका लोगो टर्टल नॉर्मल में रहेगा। ध्यान रखिएगा सेव करके फिर ही ओपन करिएगा, डायरेक्टली अभी ओपन मत, मतलब उसी के अंदर कलरिंग मत चालू करिएगा, बहुत प्रॉब्लम होगा। ठीक है, चलिए हमने पेनअप कमांड पहला यूज़ किया क्योंकि हमें वहाँ लाइन नहीं चाहिए, हम इस शेप पे आएंगे। ठीक है, मतलब हमें इस शेप पे आना है हमारे लोगो टर्टल से। तो हम क्या करेंगे, पेनअप, फिर लेफ्ट टर्न 45 लेंगे, फिर 10 स्टेप आगे। अब ये देखें, ये जो कोड है कलर, मतलब सेट, अ, फ्लोट, ये क्या करता है, आपका जो कलर है ना इसे फिल करने के लिए काम आता है। मतलब ये आप जैसी, अ, it's just work like a paint brush. किसकी तरह वर्क करता है ये, पेंट ब्रश की तरह। और पेंट ब्रश आपको पता है क्या होती है, या आपके कलर्स जो होते हैं ये उसकी तरह मतलब, अ, ब्रश की तरह काम करता है। आप बस अपने घुमाते जाइए एंड ये कलर करता जाएगा। तो हम क्या करेंगे, स्टेप कलर फिल। हमेशा याद रखिएगा कि, अ, स्टेप कलर के बाद फिल यूज़ होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये फिल ही करता है, फिल कमांड के साथ ही यूज़ करते हैं इसको। जब तक आप फिल नहीं करेंगे तब तक ये विजिबल नहीं होगा कलर, ठीक है। फिर आप उसे राइट मोड़ें, अ, राइट 45 फॉरवर्ड 90, जो मैंने आपको 180 बताए थे, मतलब जो नॉर्मल दो शेप में आपका जो एंगल है उस हिसाब से आप उसे टर्न करिए। एंड सेट फ्लड कलर 6। अभी, अ, ये वाला भी जो होता है ना 1 टू 15 के बीच में ही काउंट होता है, ठीक है, 1 टू 15 के बीच में ही ले सकते हैं, जिसमें से कलर कोड 6 क्या है, येलो कोड होता है। 6 क्या होता है, येलो कोड के लिए होता है, ठीक है। एंड सिंपली फिल, तो आपका जो शेप है ये फिल होगा। देखिए ये कुछ पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। The set flood color command is used to fill the color into shape. This command is followed by the color code ranging from 1 to 15. ये किसी भी शेप में कलर भरने के लिए काम में आता है, ठीक है। और इसका रेंज कितना होना चाहिए, 1 टू 15 के बीच में ही होना चाहिए कलर कोड के। अभी सेट कलर क्या होता है, सेट फ्लड कलर और फ्लोड कलर क्या होता है, देखें, ठीक है। ये कमांड कभी फिल कमांड के साथ में ही यूज़ करना चाहिए, जो कि कलर अगर विजिबल तभी होगा। अगर जब तक आप फिल नहीं करेंगे तब तक आपका कलर जो है विजिबल नहीं होगा, ठीक है। क्या नहीं होगा, कलर आपका विजिबल नहीं होगा। चलिए अब हम देखते हैं हम डोर कैसे कलर करेंगे।
The door colour can the door can be coloured brown by using the following command. अभी हमें डोर को अगर कलर करना है तो हमें क्या करना पहला? लेफ़्ट 90 फिर लेफ़्ट 60, मतलब जो इसके कोऑर्डिनेट्स हैं उसे आप सेम ही रखिए, एक आउटलाइन जैसे ड्रॉ करेंगे, ठीक है। लेफ़्ट 90, लेफ़्ट 60, तो कुछ इस तरीके के शेप में आ जाएगा। फॉरवर्ड 50, मतलब ये जो अनर है ना, पूरा इनर हमें इसे शेड करना है। एक लाइन जैसे दे देंगे ना इधर, तो ये लाइन को छोड़ के फिर ये, फिर हम क्या लिखेंगे वहाँ पे, फिल कलर 8। तो 8 कलर क्या होता है, ब्राउन के लिए रिप्रेजेंट करता है। 6 किसके लिए होता है, येलो, ठीक है। और 8 किसके लिए होता है, ब्राउन, ठीक है। 8 और सिंपली फिल। कलर फ्लड के बाद अगला कमांड अगर आप उसे फिल करना है तो वो हमेशा फिल ही होना चाहिए, ठीक है। सेम हम रूफ के लिए भी करेंगे। बैक 100, मतलब जो भी है आपको खाली इनर आउटलाइन करनी है, तो back 100, snip colour four, snip colour 4, ठीक है, सेट कलर 4, फिल। ये हमारा क्या हो गया, वॉल के लिए हो गया, अपर वॉल के लिए। 4 स्टैंड्स फॉर 8, जो 4 है आपका वो रेड कलर होगा, ठीक है। आपको खाली अंदर के हिस्से में एक लाइन करनी है बस, इसे फिल करने के लिए, ना कि पूरा का पूरा शेप ये करना है। मतलब अगर आपका समझिए जो शेप है रेक्टेंगल, आपको इसे पूरा नहीं घुमाना है, सिर्फ कमांड देना है कि बैक 45 डिग्री पे जो भी है इसे पूरा फिल कर दीजिए। तो इतना जो है ना, एक क्रॉसिंग ले लेंगे या एक लाइनिंग ले लेंगे बीच से, तो ये फिल हो जाता है कलर इसमें, ठीक है। चल सेम इसके लिए हम 45 डिग्री पे इधर टर्न लेंगे, 45 डिग्री पे यहाँ टर्न लेंगे, सिंपली फिल, तो ये फिल हो जाएगा कलर। चल विंडो देखिए कलर कैसे करेंगे हम। लेफ़्ट 90, हम 90 पे लेफ़्ट आए क्योंकि हमारा जो लोगो टोटल बीच में था, लेफ़्ट 90 आए, फिर वहाँ से 50 स्टेप, स्निप कलर 4, मतलब हमने जो ये बॉक्स था ना, हम एक एक करेंगे, ठीक है। 4 स्टैंड्स फॉर रेड, ठीक है, सेट कलर 4 रेड, फिल किया उधर, फिर आगे आए 20 स्टेप, ठीक है, फिर हमने इसे कलर किया। अपना मन चाहे कलर कर सकते हैं, ठीक है। इतना समझ में अब इसे आप सेव कर लीजिए।
ये आपका ड्राइंग कंप्लीट हो गया। फिर आप इसे सिंपली सेव कर लीजिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, देखें। सेट फ्लड कलर जो मैंने अभी आपको बताया, set flood command is use to fill the colour into shape. This command is follow by the colour code ranging one to fifteen, one एक से पंद्रह फिफ्टीन के बीच में होना चाहिए, वन से फिफ्टीन के बीच में कलर। और हमेशा इसे फिल करने के लिए आप फिल कमांड यूज़ करेंगे, ठीक है। चलो अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। पहला स्टेटमेंट ट्रू और false, the turtle should always turn right 90 और लेफ्ट 90 टू ड्रॉ अ ट्राइंगल। अगर आपको ये ट्राइंगल ड्रॉ करना है तो हमेशा जो आपका जो टर्टल रहेगा वो लेफ़्ट और राइट के पोजीशन में जाएगा, नहीं ना। आप इसे कैसे भी ड्रॉ कर सकते हैं, मतलब आप इसे एक रिपीट केस पे भी 45 एंगल पे भी होता है ना ट्राइंगल, लेकिन अगर आपको राइट एंगल ट्राइंगल ड्रॉ करना है तो हाँ ये ट्रू है, ठीक है। नहीं, एक और होता है जस्ट लाइक this, but यहाँ पे हमारा ये स्टेटमेंट ट्रू होगा कि हम एक ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे, हम उसे ट्रू ही शेप में लेके जाते हैं, ठीक है। देखिए तो ये स्टेटमेंट फॉल्स होगा क्योंकि हम हमारा जो ट्रायंगल रहता है वो कोई भी शेप में भी तो हो सकता है। जस्ट लाइक अगर आप खाली 90 लेंगे ना, जस्ट लाइक, uh, राइट 90, लेफ्ट 90, फिर राइट 90, फिर लेफ्ट 90, तो ये कुछ स्क्वायर शेप बन जाएगा। लेकिन हमारा जो ट्रायंगल रहता है उसके अलग अलग शेप्स, uh, मतलब ये एंगल्स होते हैं, जस्ट लाइक, uh, ये 90 डिग्री, फिर वहाँ से 45 मुड़ गए कुछ इस तरीके के, फिर फॉरवर्ड आया, तो कुछ इस तरीके का हो जाता है, ठीक है। बट 90 खाली वो इस शेप में रहेगा, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, फॉल्स हो गया। हम उसे, अ, अगर हम ट्रायंगल बनाना है तो हम उसे 90 90 में नहीं मोड़ सकते, ठीक है। चलिए next, the turtle should always turn 30 और 30 to draw a square, right 30 left 30 to draw a square. Right 30 देखें, राइट 30 जैसे ये है, forward right 30, right 30, right 30, तो ये स्टेटमेंट ट्रू हो गया आपका, ठीक है। क्योंकि जो भी, अ, मतलब जो आपका रेक्टेंगल होता है, जो आपका, अ, स्क्वायर होता है, वो हमेशा चारों कॉर्नर जो होते हैं वो सेम होते हैं। तो क्या हो गया स्टेटमेंट, ये ट्रू हो गया स्टेटमेंट।
ठीक है। The fill command is use to make the colour visible. True. अभी हमने कहा कि हमें, अ, हमेशा fill colour, uh, fill command use करना है जब कलर विजिबल करना होता है। The step flood colour command is always use along with a number from 1 to 15। जी ठीक है। The load option is available under the bitmap in, ये ट्रू है स्टेटमेंट, क्योंकि जो लोड इमेज है, अ, जो लोड इमेज अवेलेबल है वो कहाँ पे अपने बिटमैप मेन्यू में ही अवेलेबल होता है। ठीक है। अभी देखिए, सॉरी सॉरी सॉरी, एक, अ, मिस्टेक यहाँ पे हुई है मुझसे। जो स्टेटमेंट ट्रू है देखिए यहाँ पे ये वाला, ये स्टेटमेंट फॉल्स होगा, सॉरी फॉल्स होगा। क्यों बताऊँ, हम खाली 30 नहीं मोड़ सकते ना, हम इधर कुछ भी ले सकते हैं, एंगल 90 ले सकते हैं, 50 ले सकते हैं, ठीक है, मतलब हम अपने हिसाब से कुछ भी एंगल ले सकते हैं ना। और हमेशा स्क्वायर बनाने के लिए हमें 90 टर्न करना पड़ता है, राइट, ना कि 30 डिग्री। 30 डिग्री अगर टर्न करेंगे तो कुछ इस तरीके का बनेगा, 30 30 30, कुछ इस तरीके का बन जाएगा, तो स्क्वायर नहीं बनेगा, राइट। तो ये प्लीज़ सेकंड वाला लिख लीजिएगा। चलिए मैं रिपीट कर रहा हूँ आपको। फर्स्ट स्टेटमेंट फॉल्स है, सेकंड स्टेटमेंट भी फॉल्स है, ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट ट्रू है, फोर्थ ट्रू है एंड फिफ्थ वाला भी स्टेटमेंट ट्रू है, ठीक है। चलो will go for next multiple choices. The step flood, uh, colour four fill the dash colour. Step 4 colour जो होता है, जो 4 होता है वो किसके लिए रिप्रेजेंट करता है, रेड, ठीक है। तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, रेड रिप्रेजेंट करेगा। Set flood colour 6 will fill, 6 के लिए हम क्या, अ, 6 जो कलर है वो क्या फिल करता है, वो येलो फिल करता है, ठीक है। To fill the followed by the dash command, हम, अ, सेट फ्ल-, अ, फ्लड कलर जो है, फ्लोड कलर, उसके साथ हम कौन सा कमांड यूज़ करते हैं, सेट नहीं यूज़ करते क्योंकि ऑलरेडी है, वहाँ पे हम फिल करते हैं, अप्लाई नहीं करेंगे। हम कौन सा कमांड यूज़ करेंगे, फिल कमांड यूज़ करेंगे, ठीक है। The set flood colour 8 fill brown colour, क्योंकि हमने जो उधर डोर देखी थी उसमें हमने ब्राउन कलर किया था, तो उसके लिए कौन सा कोड यूज़ किया था, 8, ठीक है। The set flood colour 10 will fill green colour, कौन सा कलर? ग्रीन कलर फिल करता है, ठीक है। चल एक बार इसे फटाफट कॉपी करिए। फर्स्ट का ऑप्शन होता है red, second yellow, third one is fill, fourth one is brown and fifth one is green, ठीक है। चल अब हम बढ़ते हैं सब्जेक्टिव की तरफ। दो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है हमारे इसमें, different between set screen colour and set flood colour. अभी देखिए मैं आपको डिफरेंस समझाता हूँ। सेट स्क्रीन कलर क्या होता है? सेट स्क्रीन कलर हम कब यूज़ करते हैं? अ, ये एकदम बिगनिंग में यूज़ करते हैं हम पूरे के पूरे स्क्रीन को कलर करने के लिए, ठीक है। पूरे के पूरे स्क्रीन को कलर करने के लिए हम सेट, अ, स्क्रीन कलर यूज़ करते हैं। और सेट फ्लड कलर क्या करते हैं? कोई भी शेप को कलर करने के लिए, खाली जस्ट कोई शेप हो उसको कलर करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? फ्लड कलर यूज़ करते हैं, राइट। चलिए लिखिए set screen colour, it is use to change the screen colour, ठीक है। और set flood colour, it is use to fill the colour in the into the shape. ये क्या हम इसे शेप को कलर करने के लिए ये यूज़ करते हैं, ठीक है। चल next question, define the purpose of using a fill command. हम फिल्ड कमांड किस पर्पस से यूज़ करते हैं? The fill command make the colour visible, ठीक है। The fill command make the colour visible after a colour is set for the shape using the set flood colour command. अभी क्या करता है, सेट फ्लड कमांड से हमने इसे कलर सेट कर लिया एक, अ, शेप में, उसको फिल करने के लिए, उसको विजिबल करने के लिए ये फिल कमांड काम में आता है, राइट। तो इसे नोट डाउन कर लीजिए फिल को, ठीक है। और हाँ, ये मैंने अभी क्वेश्चन आंसर्स इस लेक्चर में करवाए हैं ना, ये आप अपने बुक्स में लिखेंगे, ठीक है। आप इस बुक्स में लिखेंगे और आप मुझे देंगे, अ, एक इमेज खींच के आप ग्रुप में डालेंगे कि हाँ मेरा सर, अ, वर्क डन बाय आपका नाम, और मुझे सेंड करेंगे कि हाँ मुझे ये वाला वर्क हो गया है, ठीक है। ये आपका होमवर्क है कि आपको इसे कॉपी करना है पूरा का पूरा आपके फेयर के टेक्स्ट बुक में, मतलब आपके कॉपी में, ठीक है, चलिए तो ये चैप्टर हमारा यहीं पे एंड होता है। अब हम नेक्स्ट चैप्टर में अपना नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे, ठीक है। अगले इसमें एक देखेंगे हम अगले चैप्टर में कि हम डिज़ाइन कैसे क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। पैलेट्स क्या होते हैं, डिज़ाइंस क्या होती है लोगो टर्टल में, ठीक है। चलिए तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और ये इसे एक बार लिख लीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।